सब्सक्राइब कर लेना और हां इंस्टाइब करना चाहते हो तो आपको रुप्लाइब करूंगा आपको जरूर पूछो मैं आपको 100% रुप्लाइब करूंगा और उससे पहले मैं बहुत जरूरी एक इन्फोर्मेशन देदू यह जब चाहते हो तो आप निचे आपको पूरा पर मैंता हूं कि मैंने अपने कैसे स्टार्ट की थी कैसे मैंने जेनल की चुर्प किया है चाहते हो तो उस जैनल सब्सक्राइब कर लो आपको वहां से बहुत ज़्यादा नौलज मिलने वाला इसको बता कि मैं वहीं बताता हों अब बात करते हैं जाला में नौक्सिडिल के बारे में मैं छोड़ दिया है मैं होमेपाइट यूज कर रहा हूँ लेकिन मिल्च एक मगता है कि आप लोगो जरूर्ड करना चाहिए तो बात करता है कि अपका नेवल है है किस लीएक है तो आपको काम करेंगा मिनोग आपकी यह चीजें बहुत ज्यादा डिपन करता है है कि लिए और ये और तक भी कारण बहुत सारे पर्टिकुलर रिजन नहीं कोई लिए तो कोई पर्टिकुलर के बाद बाद बीमार हो सबसे पहले किसमें काम करता है लेकिंग यह ब्लड सर्कुलेशन के कारण हो रहा है लेकिंग आपका ब्लड सर्कुलेशन है वह अच्छा नहीं है उस करण से आपका हेयर फॉल हो रहा है तो मिनोक्सिरिल उसमें काम करता है लेकिंग यह बात गारंटी है कि जो बाल आपके मिनोक्सिरिल से आते हैं अब जब मिनोक्सिरिल को लगाना छोड़ दोगे तो वो चले ही जाते हैं और दो लोगों को देखो आप लोगों में एक संका है कि भाई मिनॉक्सरी छोड़ने के बाद कितने दिनों बाद बाल जाता है इसके उपर में प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा और आपको कुछ प्रोफ भी दिखाऊंगा क्योंकि मैं बोलूँगा तो आपको लगता है कि भा बहुत अच्छे से काम करता है वहां पर आपके बालों में रिग्रो होने के चांसे ज्यादा रहते हैं पहले जिन क्या है ब्लड स्रॉक्लेशन को ही इंप्रूब करता है कभी आप देखना जिसको बीपी की सिकायत होती है दॉक्त मिनॉक्त करने के लिए बिल्कुल मना करते सुप्लेशन आपके हेरेफॉल का कारण ब्लड स्रॉक्लेशन है तो आप मिनॉक्त करो अच्छे से फैदा होगा लेकिन यहाँ पर में पॉइंट क्या है कि डॉक्त कभी भी बशागा ही नहीं कि आपके हेरे फोल का में किया है तुम अप्ड़़ा सा डव्ट होता है दूसर बात आपके अनुकूल हो वीडियो लगी हो अच्छी तुसी वीडियो कर देना लाइक चैनल अपको फर्च टाइम तुसे कर दना सब्सक्राइब और आपको मुझे बात करने तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉल कर सकते हो और आप मेरे यूट्यूब जड़ने की बारे